हेलो दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए हुए हैं कुछ परचेज लिंक अमेजॉन के हैं, तो आप भी अगर कुछ स्मार्ट प्रोडक्ट्स खरीदना चाहते हैं तो आप उन लिंक्स पे जाके क्लिक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारे लिंक दिए हैं तो आप चेक कर सकते हैं। आपकी ज़रूरत की जो भी चीज़ें हों उन्हें आप आसानी से परचेज कर सकते हैं जिन्हें मैंने रिकमेंड किया हुआ है। हाय एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की नई वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।
दोस्तों, malai se makhan nikale के लिए सबसे पहले तो आपको इस तरीके से मलाई स्टोर कर लेनी है, किसी बंद डब्बे में स्टोर करके रखें। मैंने तो दो डब्बों में स्टोर करके रखी थी और बाद में इसे मैंने एक बड़े बर्तन में निकाल लिया है। मैं इसमें लास्ट के जब मैं मुझे मक्खन निकालना होता है तो एक दिन पहले मैं इसमें दो से तीन चम्मच दही मिला देती हूँ, जिससे जो मेरी मलाई है वो अच्छे से जम जाती है दही जैसे, और जो इससे मक्खन निकलता है वो ज़्यादा मात्रा में निकलता है। यहाँ लिया है बड़े वाला मिक्सर जार। तो मिक्सर जार में सबसे पहले नीचे डालेंगे ठंडा पानी। यहाँ पर बता रही हूँ गर्मियों में मक्खन निकालने का तरीका, तो मैंने डाला है फ्रिज का ठंडा ठंडा पानी एक से डेढ़ गिलास के लगभग। इसके बाद मलाई मेरी ज़्यादा है तो मैं यहाँ पर जो है इसे दो बार में निकालूंगी। आपकी अगर कम मलाई है तो एक बार में ही बड़े वाले जार में निकल आएगी। तो जो सबसे बड़ा वाला जार होता है उसे ही लेना है। और चलिए अब इसे लगा देते हैं हम मिक्सी में और अब हम चालू करेंगे मिक्सी को। और मैं आपको अभी बताऊंगी कि आप बिना ढक्कन खोले ही आप जो है यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका जो मक्खन है वो निकला कि नहीं निकला। जो मेरा ये ढक्कन है मिक्सी जार का, ये इतना ट्रांसपेरेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे पता चल जाता है क्योंकि जब ये घूमती है, यानी कि जो मक्खन घूमता है, तो देखिए अभी इसमें जो है ये मैंने थोड़ा सा इसे चर्न किया है, तो बहुत ही गाढ़ा होने के कारण मिक्सी अच्छे से चल नहीं पा रही है। तो आप चाहे तो इस स्टेज पे थोड़ा सा पानी और ऐड करें और फिर से मिक्सी को चलाएं। तो जैसे ही सारा मक्खन ऊपर आएगा तो आप देखेंगे ये जो लाइन दिख रही है ना आपको, जहाँ पर आपको ये मलाई दिख रही है, ये मिल्क दिख रहा है, यहाँ पर ये जो नीचे की लाइन है ये एकदम साफ़ हो जाएगी। यानी ढक्कन में आप ध्यान दीजिए तो ढक्कन के पास में यहाँ पर ये लाइन देखिए ये साफ़ हो गई है थोड़ी सी। इसका मतलब है कि पूरा मक्खन ऊपर आ चुका है और जो है जो पानी जैसा जो दूध होता है वो नीचे, या मट्ठा जो आपका छाछ है वो नीचे रह गया है। मक्खन देखिए निकल आया, एक मिनट भी नहीं लगा है। और ढक्कन देखिए जैसे मक्खन निकल आता है, जो ढक्कन है ना वो गंदा होना बंद हो जाता है अंदर की तरफ से, या फिर आप खोल कर भी चेक कर सकते हैं। मुझे सिंपली पता चल जाता है क्योंकि मुझे बहुत, मैं हर हफ्ते ही निकालती हूँ तो मुझे इतना एक्सपीरियंस हो गया, इतने साल से निकाल रही हूँ, मुझे कभी खोल कर नहीं चेक करना पड़ता है। अब एक बड़ा बर्तन ले लीजिए जिसमें आपने मक्खन को स्टोर करना है या निकालना है। तो मैंने लिया हुआ है एक चम्मच। मैं हमेशा मिक्सी में मक्खन निकालती हूँ और कभी भी हाथ से नहीं निकालती हूँ। इस तरीके से एक स्पून ले लेती हूँ, बड़ा सा कोई चम्मच ले लेती हूँ, उसी से निकालती हूँ। इससे आपके हाथ भी नहीं गंदे होते हैं और आपकी मिक्सी भी नहीं गंदी होती है।
और आपका जो काम है वो भी फटाफट से हो जाता है। तो जो मलाई ली थी दोस्तों, मैंने मलाई ठंडी मलाई ली थी, यानी कि फ्रिज में रख के ली थी। तो गर्मियों का सीज़न है तो आप फ्रिज की रखी हुई मलाई ही लीजिए और फ्रिज का ही पानी इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि जब मिक्सी आप चलाते हैं तो मिक्सी इतनी देर तक घूमती है, इतनी स्पीड से घूमती है, तो अंदर जो मशीन है, जो ब्लेड्स हैं वो गर्म हो जाते हैं। इसलिए आपको जो है सब कुछ चिल्ड चिल्ड ही रखना है। अगर सर्दियों में मक्खन निकाल रहे हैं तो भी आपको मलाई फ्रिज में ही रखनी है, बस आपको पानी नॉर्मल यूज़ करना है। तो यहाँ पर एक बार की जो है ये इतनी निकल आई है। तो यहाँ पर जो टोटल मलाई है वो एक हफ़्ते की मलाई है, सात से आठ दिन की मलाई है। तो अभी हमने सिर्फ आधी मलाई से ही मक्खन निकाला है और इसमें जो ये मक, मट्ठा निकल रहा है, छाछ निकल रहा है, जितना ज़्यादा निकल सकता है मक्खन को अच्छे से दबा दबा करके चम्मच की सहायता से या फिर हाथों से इसका जो एक्स्ट्रा मट्ठा है वो निकाल दीजिएगा। तो चलिए अभी तो और भी हमें निकालना है, जो बाकी की बची हुई मलाई है उसे भी हम निकालेंगे। तो इसमें जो अभी मिक्सी जार में आपका जो मट्ठा है इसे किसी बर्तन में आप हटा दीजिए, इससे आप कढ़ी वगैरह बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट कढ़ी बनती है। बाकी बचे हुए जार में हम एक बार फिर से डालेंगे पानी, बिल्कुल वही वाला प्रोसेस हम करेंगे फॉलो जो हमने किया था पहले। और फिर से हम इसमें जितनी भी आपकी जो क्रीम है, जो मलाई बची हुई है, उसे डाल देंगे। मैं भैंस के दूध की मलाई है, इसमें दूध, इस भैंस के जो दूध होता है उसमें मलाई ज़्यादा निकलती है, उसमें मक्खन भी ज़्यादा निकलता है और घी भी ज़्यादा निकलता है। आप लोग अगर गाय का लेते हैं दूध तो गाय के मलाई से भी सेम ही आप जो है स्टेप फॉलो कीजिएगा। तो देखिए बस उसी तरीके से एक मिनट भी नहीं लगा, मैंने वापस से एक बार फिर से जो है बाकी की जो मक्खन है वो मलाई से निकाल लिया है। तो अब जो है हमें चाहिए होगा एक बड़ा बर्तन, क्योंकि हमें जो है धोना है अभी मक्खन को। तो उस वाला जो हमारा जो दूसरा वो बर्तन है जिसमें हमने मक्खन निकाल के रखा है उसमें धोते नहीं बनेगा, वॉश करते नहीं बनेगा, इसलिए मैं बाकी का जो मक्खन है वो इसमें निकाल ले रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए कुछ इतना मक्खन अभी इसका निकला है और अभी जार के ब्लेड्स में काफ़ी सारा मक्खन चिपका हुआ है, तो उसे भी हमें निकालना है। तो मैं अच्छे से निकाल लूँगी इसे हाथों से, क्योंकि ब्लेड्स जो है जो चम्मच से अच्छे से नहीं साफ़ होते। अब देखिए इसमें जो ये मट्ठा है इसे आप ज़रूर से ज़रूर हटाइएगा, आगे बताऊंगी किस लिए। तो अब यहाँ पर देखिए आधी हमारी जो है मक्खन इधर है, आधी इधर। तो आप चाहे तो मैं आपको एक में करके दिखा देती हूँ कि देखिए मैंने एक बड़ा बर्तन लिया हुआ था और पूरा भर करके मक्खन जो है निकला है ये हफ्ते भर की मलाई से। और इससे जब आप घी बनाएंगे तो पूरा आपका डब्बा भर जाएगा घी का। आपका जो भी किलो भर का या 800 से 900 ग्राम वाला जो डब्बा होता है वो भर जाएगा। तो अभी मैं बताऊंगी ज़्यादा घी कैसे निकले, कम घी क्यों निकलता है। कई बार आपने नोटिस किया होगा मक्खन तो ढेर सारा निकलता है लेकिन उससे घी बहुत थोड़ा सा निकलता है। तो चलिए यहाँ पर तो हमारा ये मक्खन दोस्तों रेडी है। तो मैंने जो है घी निकालने के लिए आपको मैं बता रही हूँ यहाँ पर कि आपको करना ये है कि जब भी आप घी निकालने के लिए यानी घी निकालें तो जो है कई कई लोग होते हैं ना सिर्फ मक्खन ही यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आप मक्खन से घी निकाल रहे हैं तो मक्खन को धोना बहुत ज़रूरी है, या फिर उसका जो मट्ठा है उसे जितना ज़्यादा दबा दबा के आप निकाल सकते हैं निकाल दें। यहाँ पर बड़े बर्तन में लिया है मैंने बर्फ़ और उसमें डाला है ठंडा ठंडा पानी। अब इसमें डाल रही हूँ मैं सारा बटर, यानी कि सारा मक्खन जो हमने निकाला है। मक्खन ना धोने से दोस्तों ये होता है, या फिर अगर उसमें मट्ठा की क्वांटिटी ज़्यादा रह गई तो जब आप घी निकालते हैं तो जो है वो मट्ठा जो मलाई होती है जो बाद में निकलता है ना छन्नी में मावा जैसा, वो ढेर सारा निकलता है और उसमें हो जाता है बहुत सारा घी एब्जॉर्ब, और आपको लगता है कि मलाई तो बहुत सारी थी, यानी मक्खन तो बहुत सारा था लेकिन घी नहीं निकला। तो वो इसी वजह से होता है। अगर आप अपने मक्खन को अच्छे से साफ़ करेंगे, मट्ठा की क्वांटिटी उसमें बिल्कुल नहीं होगी, ना के बराबर होगी, तो आपका जो घी है वो ज़्यादा से ज़्यादा निकलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसे धो लिया है, देख रहे हैं पानी हमारा कैसा सफ़ेद सफ़ेद हो गया है। इसी तरीके से मैं मक्खन को एक दो बार और धो लूँगी ठंडे पानी से, और इसके बाद में मैं इसमें कटोरे में निकाल लूँगी इसे फाइनली घी बनाने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने निकाल के दिखाया आपको मक्खन किस तरीके से निकालना है। और अगर आप लोग घी बनाना नहीं जानते हैं तो आप जो है वीडियो में और भी मैंने वीडियो डाले हुए हैं चैनल में, तो वहाँ जाके देख सकते हैं। और आज की ये मक्खन निकालने की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों।